हेलो एवरीवन, एक और नए वीडियो में स्वागत है। मेरा नाम Pratyay Prakash है और अगर आप इस वीडियो पे क्लिक किए हो यानी आपको Swing trading समझना है, आपको सीखना है कि Swing trading कैसे किया जाता है। आपने ऑप्शन ट्रेडिंग ट्राई किया होगा, आपने इन्वेस्टमेंट ट्राई किया होगा, हो सकता है आप Swing trading भी ट्राई किए होगे, बट बहुत लोगों को अभी एग्जैक्टली नहीं पता है कि Swing trading में कोई पर्टिकुलर स्टॉक्स को कैसे सेलेक्ट करे। बेसिक टू advance इस वीडियो में मैं छह टॉपिक के बारे में बात करने वाला हूं कि कैसे किसी स्टॉक्स को पिक करते हैं। छह टॉपिक में से दो टॉपिक ऐसा होगा जो काफ़ी ज़्यादा वास्ट है, मतलब अगर उस पर मैं बात करने जाऊँ तो बहुत बड़ा वीडियो हो जाएगा, तो नेक्स्ट वीडियो में वो दो टॉपिक पे रहने वाला है। बट ये छह टॉपिक आखिर है क्या और कैसे इसकी मदद से हम लोग कोई स्टॉक्स को पिक कर सकते हैं। बिना आपका टाइम वेस्ट किए हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं कि आखिर Swing trading का बेसिक कॉन्सेप्ट क्या है और किसी स्टॉक्स में अगर कोई स्विंग आने वाला है तो उसको कैसे आइडेंटिफाई करते हैं। चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले इस Channel को सब्सक्राइब करना क्योंकि काफी अच्छा कंटेंट मिलने वाला है आने वाले टाइम में। वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने छह पॉइंट्स के बारे में बोला था। अब वो छह पॉइंट्स है क्या जिसके बारे में इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं। सबसे पहला आता है लिक्विड स्टॉक, दूसरा आता है वोलेटाइल स्टॉक, तीसरा आता है मोमेंटम स्टॉक, चौथा आता है टेक्निकल एनालिसिस, पांचवा इंडिकेटर एंड छठा है फंडामेंटल रिपोर्ट्स। एक एक करके पहले ये टर्म समझते हैं कि आखिर ये होता क्या है, वोलेटाइल स्टॉक क्या होता है, लिक्विड स्टॉक क्या होता है, किसी स्टॉक में मोमेंटम आया कैसे पता करें कि ये स्टॉक मोमेंटम वाला है। सबसे पहला आता है लिक्विड स्टॉक। देखो अब ये लिक्विड का मतलब क्या हुआ। Swing trading करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट होता है लिक्विड स्टॉक, मतलब वैसा स्टॉक जिसमें वॉल्यूम हो, वैसा स्टॉक जिसमें वॉल्यूम इंक्रीज होता हो, डिक्रीज होता हो। अब किसी भी स्टॉक में लिक्विडिटी आने की वजह से यानी वॉल्यूम आने की वजह से हम लोग तुरंत एंट्री ले सकते हैं या फिर तुरंत एग्जिट ले सकते हैं। यानी कहीं ना कहीं Swing trading करने के लिए वॉल्यूम काफी इंपॉर्टेंट होता है। तो लिक्विड स्टॉक का मतलब हो जाता है वैसा स्टॉक जिसमें वॉल्यूम बहुत ज़्यादा हो या वॉल्यूम ना के बराबर हो। अगर वॉल्यूम नहीं है तो हम उस स्टॉक में एंट्री लेंगे ही नहीं, और वॉल्यूम काफ़ी ज़्यादा है यानी वो ज़्यादा डिमांडिंग स्टॉक है तो उसमें हम एंट्री बना सकते हैं। दूसरा टर्म आता है वोलेटिलिटी। अब ये भी स्टॉक मार्केट में Swing trading करने के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, पर इसका मतलब क्या होता है इसको हम एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लो कोई एक कंपनी है, विप्रो लेते हैं। विप्रो एक ऐसा कंपनी है जिसमें लिक्विड स्टॉक है। फॉर एग्जाम्पल विप्रो एक ऐसा है लिक्विड स्टॉक है। लिक्विड स्टॉक बोलने का मतलब उसमें वॉल्यूम काफी ज्यादा है। पर विप्रो एक ऐसा स्टॉक है जो वोलेटाइल नहीं है। वोलेटाइल नहीं है मतलब वोलेटिलिटी का मतलब ये हो गया, फॉर एग्जाम्पल कोई एक कंपनी है जिसका करंट प्राइस चल रहा है पाँच सौ रुपये। अब वो पाँच सौ रुपये से अगले दिन पाँच सौ पचास चला गया, दूसरे दिन पाँच सौ पचास से पाँच सौ अस्सी चला गया, तीसरे दिन वो पाँच सौ अस्सी से पाँच सौ चालीस पे गिर गया। अगर आप कोरिलेट कर पाओ तो प्राइस का मूवमेंट काफी ज्यादा है। एक स्टॉक एक दिन में चालीस रुपए ऊपर गया, पचास रुपए ऊपर गया, यानी वो स्टॉक काफी ज्यादा वोलेटाइल है, बहुत ज्यादा ऊपर जा रहा है या बहुत ज्यादा नीचे गिर रहा है। इसको हम वोलेटिलिटी कहते हैं। मतलब ये हुआ कि अगर आपको Swing trading करना है तो पहला दो क्राइटेरिया काफी इंपॉर्टेंट होता है। पहला लिक्विड स्टॉक होना चाहिए, दूसरा वोलेटाइल स्टॉक होना चाहिए।
ये दोनों एक दूसरे से कोरिलेट करना चाहिए। अब हम लोग मूव करते हैं तीसरे पॉइंट की तरफ, जो है टेक्निकल एनालिसिस। अब इस पे मैं अगर बात करने लगूँ तो ये काफी ज्यादा वास्ट टॉपिक है, लगभग वीडियो 30 से 40 मिनट का हो सकता है। तो अगर मैं इस पे बेसिक चीज बात करूं कि किसी भी स्टॉक में अगर टेक्निकल एनालिसिस करना है तो हमें क्या देखना चाहिए, तो मैं ऐसा मान के चल रहा हूं कि स्टॉक मार्केट का आपको बेसिक चीज पता होगा, प्राइस एक्शन क्या होता है, सपोर्ट रेसिस्टेंस कैसे ड्रॉ करते हैं, ट्रेंड लाइन कैसे ड्रॉ करते हैं। इसमें कुछ और ऐड कर दे टेक्निकल एनालिसिस में, तो जैसे कुछ पैटर्न्स हो गया, cup and handle pattern, head and shoulder pattern, W pattern, बहुत तरीके का पैटर्न होता है मार्केट के अंदर। तो क्या उस तरीके का पैटर्न किसी स्टॉक्स में बन रहा है कि नहीं, ये सारा चीज टेक्निकल एनालिसिस हो गया। पर इस टॉपिक पे मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा कि किसी भी स्टॉक में टेक्निकल एनालिसिस कैसे करते हैं और सही जगह एंट्री और एग्जिट कैसे करते हैं। तो ये एक छोटा सा टेक्निकल एनालिसिस का इंट्रोडक्शन था जिसमें किसी भी स्टॉक्स का आपको प्राइस एक्शन रीड करना आना चाहिए। चौथा आता है मोमेंटम स्टॉक, एक ऐसा स्टॉक जिसमें बहुत ज्यादा प्रेशर हो। अब वो प्रेशर बाइंग साइड भी दिख सकता है और सेलिंग साइड भी दिख सकता है। देखो आसान भाषा में बताऊं तो कोई कंपनी ओवर बॉट है या फिर ओवर सोल्ड है, वो मोमेंटम स्टॉक बताता है। देखो मोमेंटम स्टॉक पता करने का सबका अलग अलग तरीका होता है। मैं एक तरीका यूज करता हूं इंडिकेटर की मदद से, जो है आरएसआई, रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स। अब आरएसआई का अलग अलग वैल्यू होता है, 10 हो गया, 20, 30, 40, 50, डिफरेंट वैल्यू होता है। तो वैसे स्टॉक जिसका आरएसआई का वैल्यू 30 और 70 के बीच में, उसमें मोमेंटम देखने का चांस ज्यादा मिलता है। मतलब अगर कोई स्टॉक 30 और 35 के बीच में तो उसका अपसाइड की तरफ मूव करने का चांस ज्यादा है। और अगर कोई स्टॉक 70 या फिर 75 के पास है, जिसका आरएसआई का वैल्यू 70 या 75 है, उसका नीचे गिरने का चांस ज्यादा है। तो मोमेंटम स्टॉक आप ऐसे पता कर सकते हो आरएसआई की मदद से। पांचवा आता है इंडिकेटर, जो मेरे लिए Swing trading में काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। हम लोग बात किए थे आरएसआई के बारे में, जो मोमेंटम स्टॉक पता करने में हेल्प करता है। उसी तरीके से मैं एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज यूज करता हूं कोई भी स्टॉक में एंट्री और एग्जिट लेने के लिए, यानी एक तरीके का प्राइस एक्शन। तो प्राइस एक्शन और इंडिकेटर को मिला दे तो इसी को हम लोग टेक्निकल एनालिसिस कहते हैं। यहाँ पर मैं जो मूविंग एवरेज यूज करता हूँ वो 9 एंड 15 ई में। अब इसको यूज कैसे किया जाता है, कैसे एंट्री लेते हैं, कैसे एग्जिट लेते हैं, किसी भी स्टॉक्स में कौन सा टाइम फ्रेम यूज करते हैं, वो सारा चीज मैं चार्ट पे अच्छे से एक्सप्लेन कर सकता हूँ, तो उसको हम लोग अगले वीडियो में डील करेंगे। और सिक्स नंबर पे आता है फंडामेंटल्स रिपोर्ट। ये तब इंपॉर्टेंट होता है जब किसी भी कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट आने वाला होता है। आप नोटिस किए होंगे, मान लो कोई कंपनी है जिसका सितंबर मंथ का क्वार्टरली रिजल्ट आने वाला है, अगर उस कंपनी का प्रॉफिट थोड़ा सा भी इंक्रीज होता है पिछले क्वार्टर के कंपेयर में, तो उस कंपनी का शेयर प्राइस 5 से 10% इंक्रीज हो जाता है। और अगर वो मोमेंटम आपको कैप्चर करना है तो उस कंपनी का फंडामेंटल रिपोर्ट्स पे आपको अपडेट रहना पड़ेगा। वैसे ये फंडामेंटल रिपोर्ट्स आपको उतना ज़्यादा जरूरी नहीं है, अगर पिछला 5 पॉइंट आप अच्छे से समझ गए, स्पेशली टेक्निकल एनालिसिस, तो आप ये फंडामेंटल रिपोर्ट्स ना भी देखो तो चल जाएगा, उससे पहले ही आप मोमेंटम कैप्चर करने का ट्राई कर लोगे। Swing trading से रिलेटेड जो हम लोग अभी बात की उसका मैं लाइव एग्जांपल देता हूँ, अडानी का स्टॉक्स। आपको सिंपली अडानी के स्टॉक्स में दिख रहा होगा, क्या उस कंपनी में लिक्विडिटी है, यानी वॉल्यूम है, बहुत ज़्यादा वॉल्यूम है। क्या उस कंपनी में वोलेटिलिटी है, कोई भी स्टॉक 500 से 600 एक दिन में चल जा रहा है, 600 से 700 अगले दिन चल जा रहा है, यानी वोलेटिलिटी भी काफ़ी ज़्यादा है।
क्या उस स्टॉक में मोमेंटम है, बहुत ज्यादा मोमेंटम है। सिंपल सा बात यह है कि किसी भी कंपनी में अगर ये तीन क्राइटेरिया फिल हो रहा है, समझ जाना वो Swing trading के लिए बहुत सही स्टॉक है। और अगर आपको प्राइस एक्शन का बेसिक चीज भी आता है, इंडिकेटर कैसे यूज करते हैं वो आता है, तो आप लिक्विडिटी, वोलेटिलिटी और मोमेंटम स्टॉक को आराम से कैप्चर कर सकते हो और आराम से आप पांच से दस परसेंट का रिटर्न निकाल सकते हो हफ्ते या फिर महीने में। तो Swing trading का पहला पार्ट यहाँ पे कंप्लीट होता है। वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट हो, Swing trading से रिलेटेड आपको कुछ भी पूछना हो, कमेंट में पूछ सकते हो। वीडियो कैसा लगा कमेंट जरूर करना है एंड हाँ, नेक्स्ट पार्ट के लिए इस Channel को सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।